I am Doctor Salil Uppal, DM neurology, senior consultant, Uppal Neuro Hospital. आज world multiple sclerosis day है। इसमें आपको multiple sclerosis के बारे में कुछ बताना चाहूँगा। पहली बात तो ये multiple sclerosis होता क्या है? बेसिकली इसमें क्या होता है, जो हमारी दिमाग की नाड़ी होती है या रीढ़ की हड्डी की जौन सी नाड़ियाँ जारी होती हैं, उसमें क्या होता है, उसमें एक तरह की ग्रीस लगी होती है, माइलिन। उसमें जब उसका डैमेज हो जाता है तो जिसके कारण ये डिज़ीज़ में multiple sclerosis उसमें हो सकता है पेशेंट को। बेसिकली multiple sclerosis वाले पेशेंट के लक्षण क्या होते हैं? अक्सर ये फीमेल्स में देखा जाता है, यंग फीमेल्स में देखा जाता है। पेशेंट आता है हमारे पास कि मेरे को आंखों से एकदम धुंधलापन दिखना शुरू हो गया है, या मेरा हाथ पैर सुन्न होने शुरू हो गए हैं, या मेरा हाथ भारी होने लग पड़ा है, या मेरे हाथ में कमज़ोरी आ गई है, या मुझे चलने में दिक्कत आ रही है, या मेरी टांग इतनी भारी है चलने के टाइम पे कि मुझसे चला नहीं जाता। सो इन इस ये सारे लक्षणों जौन से होते हैं, ये multiple sclerosis में होते हैं। सो मैं हमेशा यही कहता हूँ कि अगर आपकी आंखों में धुंधलापन आता है या ये जो सारे लक्षण, हाथ भारी होना या सुन्न होना या टांगों का दिक्कत आना, तो इसको मतलब सीरियसली लिए, क्योंकि multiple sclerosis जौन सा है इसका इलाज है। पहले आज से 10 साल पहले इसकी जो treatment थी वो बहुत महंगी होती थी, बट अब हिंदुस्तान में इसकी treatment है multiple sclerosis की और बहुत ही सस्ती है। सो multiple sclerosis का इलाज है और इससे बचें। लास्ट में मैं बस यही बताना चाहता हूँ कि multiple sclerosis के कुछ लोग बोलते हैं कि खाने में क्या खाया जाए। सो सिंपल अपनी ग्रीन वेजिटेबल्स खाएं, फल फ्रूट खाएं, उससे मतलब कि आपकी जो नाड़ें हैं दिमाग की, रीढ़ की हड्डी की, वो मतलब स्ट्रॉन्ग रहती हैं। और दूसरा साथ के साथ ये अल्कोहल और जो ड्रग्स हैं और जो स्मोकिंग है इससे बच के रहें, क्योंकि ये इस बीमारी को बढ़ा सकता है। बाकी रह गया कि इसकी जो treatment है, इसकी treatment टैबलेट के थ्रू भी है और इंजेक्शन के थ्रू भी है। और आजकल तो सरकार के कारण काफ़ी ज़्यादा इसकी जो सी टैबलेट्स हैं वो सस्ती हो चुकी हुई हैं। सो multiple sclerosis का इलाज है, टाइम से इसके लक्षणों को देखा जाए और एक न्यूरोलॉजिस्ट को दिखाया जाए। Thank you.